इस हाईटेक ज़माने में अभी भी लोगों की प्रायोरिटी कहीं ना कहीं एक स्टेबल, हैप्पी और रिलैक्स फ्री लाइफ की ही है। खास करके जब बात हो MINIMAL LIFE की तो इसे कौन नहीं फॉलो करना चाहेगा। इसके एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों फ़ायदे हैं। हेलो, नमस्कार एंड जय हिंद एवरीवन। आज हम बात करेंगे ऐसे लाइफस्टाइल के बारे में जिसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और जिसकी हिस्ट्री भी बहुत साल पुराना है। साधु, संत, priest, yoga expert and meditation expert सभी इसी लाइफस्टाइल को फॉलो करने की तो बात करते हैं। दोस्तों बने रहे वीडियो के अंत तक, हम बहुत सारे चीज़ों के बारे में आज जानने वाले हैं, इसके BENEFITS क्या हैं और इसको सबसे इम्पॉर्टेंट इसको हम फॉलो कैसे करेंगे या फिर इस लाइफस्टाइल को हम जिएंगे कैसे, मैं बताऊंगा, वो भी बिना किसी एक्स्ट्रा एफर्ट के। So let's get started video without any delay. दोस्तों दुनिया में तीन तरह के लोग होते हैं। पहले वो लोग जिनके पास ज़रूरत से अधिक पैसा होता है और वो अपने पैसों को लग्जीरियस सामान को खरीदने में लगाते हैं, मटेरियलिस्टिक सोच के होते हैं, जैसे महंगे फ़ोन, महंगी गाड़ियाँ, ब्रांडेड क्लोथ्स। दूसरे वो लोग होते हैं जिनके पास ज़रूरत भर के पैसे होते हैं, जो जाहिर सी बात है जिनके पास ज़रूरत के पैसे होंगे वो सिर्फ ज़रूरत की ही चीज़ों को खरीदते हैं। लेकिन एक थर्ड तरह की, की कैटेगरी भी है, मतलब तीसरे तरह के भी लोग हैं जिनके पास पैसे भी बहुत होते हैं लेकिन फिर भी ज़रूरत के ही हिसाब से वो सामान खरीदते हैं। दोस्तों मैं थर्ड क्वालिटी के बारे में ही बात कर रहा हूँ, ऐसे लोग जो SIMPLE LIVING पे बिलीव रखते हैं। दोस्तों जब हम बात करते हैं SIMPLE LIVING की, पहले हम ये क्लियर कर दें कि ये है क्या। आपने SADA JEEVAN UCH VICHAR के बारे में सुना होगा, महात्मा गांधी का कोट है। दोस्तों इसका मतलब होता है सिंपली कि हम सिर्फ उन चीज़ों की चिंता करनी चाहिए जो बेहद आवश्यक है, यानी जो बेहद आवश्यक नहीं है उसकी चिंता फिर क्यों करना। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, हम एग्जाम्पल के थ्रू इस चीज़ को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। कुछ पर्सनैलिटीज़ हैं जैसे कि रतन टाटा, उनके लाइफ स्टाइल के बारे में कौन है, अब सभी हम उनको स्टॉक करते हैं, वो कितनी सादगी भरा जीवन जीते हैं हम सबसे, हम सबको पता है। दूसरा हो गए तो अरिजीत सिंह बॉलीवुड से कितने SIMPLE LIVING के लिए वो जाने जाते हैं। सुधा मूर्ति एंड के आर नारायण की बीबी, वो खुद एक सोशल वर्कर हैं, एक ऑथर हैं, एक टीचर हैं। उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री, वो भी अपने सादगी भरे जीवन जीने के लिए जाते हैं, जिनका कंट्रीब्यूशन हमारे इंडियन फ्रीडम मूवमेंट में रहा है। दोस्तों ये पांच पर्सनालिटी फ़िलहाल मेरे सामने हैं जो सभी अपने अपने क्षेत्र के माहिर हैं, जिन्होंने अपने कंट्रीब्यूशन से वो कर दिखाया जिसका आज भी हम बात कर रहे हैं। दोस्तों हम कॉमननेस की बात कर रहे हैं, इन पांचों में से क्या खासियत है, तो हम एक एक करके बात करते हैं तो पता कर चलता है हमें कि सभी एक SIMPLE LIVING पे आ, को जीते हैं, एक साधारण सादगी भरा जीवन सभी ने जिया है। इसी के कारण सभी अभी एक हैप्पी लाइफ भी जी रहे हैं, सभी के पास धन भी है, धन की भी कोई कमी नहीं, एक हैप्पी और प्रॉस्परस लाइफ सभी जी रहे हैं। तीसरा क्वालिटी क्या है जो मिल रहा है, वो है कि सभी अपने अपने फील्ड में एक्सपर्ट हैं, सभी अपने क्षेत्र के माहिर हैं।
चौथा क्या है, सभी किसी ना किसी तरीके से सोसाइटी को भी कंट्रीब्यूट किया है। जाहिर सी बात है, यदि आप इस तरह के लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं तो एक आपकी सोच में भी बहुत अंतर आता है। आप, आप ये सोचते हैं कि आपकी लाइफस्टाइल का किस तरह से बाकियों पर भी इफेक्ट पड़ रहा है या फिर क्या इम्पैक्ट है, तो आप हर एक चीज़ को बड़े ही ध्यान से भी करते हैं ताकि कहीं इसका किसी तरह से बुरा प्रभाव समाज में ना पड़े। पांचवा, सभी आइडियल पर्सनैलिटी हैं और सभी आइडियल पर्सनैलिटी का एक एग्जाम्पल है और शायद इसीलिए हम इस वीडियो में इसके बारे में डिस्कस भी कर रहे हैं। तो आपके सामने पांच कॉमनेस्ट जो है वो सब सामने आई हैं, जो सभी अपने आप से अलग हैं और हम कह सकते हैं कि ये सारे फ़ायदे हैं। चलिए फिर भी हम डिस्कस करते हैं कि फ़ायदा क्या है अगर हम SIMPLE LIVING जीते हैं या फिर हम एक MINIMAL लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं। नंबर फाइव, दोस्तों एक स्टेबल लाइफ जीते हैं हम, स्टेबिलिटी लाइफ में आती है, हम कॉन्शियस होते हैं जैसा हमने पहले कहा, साथ साथ हमारा टाइम भी सेव होता है। Number four is the time saving. हम बहुत ही समय बचाते हैं। जाहिर सी बात है कि हम महंगे महंगे चीज़ खरीदते हैं तो उससे हमारा वैल्यू भी अटैच हो जाता है इमोशनली। कहीं हमारा फ़ोन ख़राब ना हो जाए, स्क्रैच ना पड़ जाए, गिर ना जाए, गाड़ियों की सर्विसिंग कराना, उनकी सफाई कराना, तो हमारा बहुत सारा समय इन सब चीज़ों में चला जाता है। अगर हम इस तरह की लाइफ को फॉलो करते हैं तो हमारा बहुत समय भी बचता है। Number three is better health. दोस्तों अगर हम SIMPLE LIFE और SIMPLE LIVING पे बिलीव करते हैं और फॉलो करते हैं तो हम हेल्थ कॉन्शियस भी होते हैं। हम वो चीज़ें खाते हैं जिसका सीधा सीधा इम्पैक्ट हमारे, अ, अच्छा इम्पैक्ट हमारे शरीर पे पड़ता है। हेल्दी डाइट लेते हैं, पैक्ड फूड और जंक फूड खाने से अवॉइड करते हैं। उसके बाद दूसरा ये है कि एक सस्टेनेबिलिटी वाली बात आ जाती है। हम SUSTAINABLE लाइफ जी रहे होते हैं। कुछ मेरे पास सामान है, मैं चाहूँगा आप सभी देखें। दोस्तों मेरे हाथ में एक ये ट्रे है, ये प्लास्टिक की ट्रे है। As you know, it's a non-biodegradable and while it's making or in process, बहुत सारा इसमें ऐसे मटेरियल यूज हुए हैं जो इन्वायरमेंट के लिए किसी भी तरीके से सही नहीं है। दूसरा हमारे हाथ में एक ये है, ये वुडन ट्रे है जो मैंने क्राफ्ट मेले से लिया है। ये बहुत ही टिकाऊ, मजबूत, दिखने में भी सुंदर और इसमें किसी तरीके की कोई भी प्लास्टिक की यूज नहीं हुई है। तो डिफरेंस आपके सामने है। अगर आप इस तरह की मतलब छोटी-छोटी चीज़ें हैं, कहते हैं ना छोटी चीज़ें हैं, लेकिन इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है। और हम अक्सर हम बहाना करते हैं, या फिर आपने सुना होगा कि मेरे करने से क्या होगा। दोस्तों बहुत असर पड़ता है। आप शुरुआत कीजिए, आप स्टार्ट कीजिए, छोटे-छोटे स्टेप ही तो कंट्रीब्यूट करते हैं जो, अ, एक कलेक्टिव कंट्रीब्यूशन कहलाता है। एक और एग्जांपल है, मेरे हाथ में दो कंघी हैं, comb, it's a plastic one and it's a, wooden one. थोड़ा एक्सपेंसिव है लेकिन दोस्त ये बहुत ही अच्छा, टिकाऊ और इसका किसी भी तरीके का मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे इन्वायरमेंट पे, हमारे इकोसिस्टम में कोई ऐसा इसको बनाने में यूज़ नहीं हुआ है। लेकिन इसको बनाने में भाई बहुत, अ, मटेरियल का यूज हुआ है जो किसी तरीके से सही नहीं है। अगर मैं इसे अभी फेंक भी करता हूँ, यूज एंड थ्रो टाइप हो जाता है, तो ये भी गलने वाला नहीं है, ये अभी सा-, हजारों साल तक ऐसा ही रहेगा। तो ये सारे दोस्त हैं SUSTAINABLE LIFE जीने के फ़ायदे, MINIMAL LIFE जीने के बाद फ़ायदे। I hope आपको, अ, कुछ ना कुछ ज़रूर समझ में आया होगा इस वीडियो को देखने के बाद। And, um, uh, if you like this video please give a big thumbs up and also subscribe to the channel. Let me know in the comment section how is it, how you like it, is is it good और not, and please support to this channel and let me know how is it. Thank you for watching and Jai Hind.